मैं और मेरे पापा आ गए हैं किचन में। दरअसल मैं और मेरे पापा बना रहे हैं हम दोनों की फेवरेट चटनी। जी हाँ दोस्तों, ये चटनी मेरे पापा की भी फेवरेट है और मेरी भी फेवरेट है। इसके सामने सारी सब्जियाँ लगती है फीकी। दरअसल आप ये चटनी खा लोगे तो आपका सब्जी बनाने का मन ही नहीं करेगा। मैं और मेरे पापा तो सब्जी खाते ही नहीं हैं जब ये चटनी हमें दिख जाती है। तो इसके लिए हमने देसी जो लाल मिर्ची होती है ना, सूखी वाली, वो ले ली थी और इसको हमने थोड़ी देर के लिए भिगो कर रख दिया था और कुंडी घोटे में हम लोग इसे कूटने लग गए। आप इसको क्या बोलते हैं ये मुझे नहीं पता, आप लोग जो भी बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि ये गांव में कुंडी घोटा ही बोलते हैं और पापा और मैं इसको बिल्कुल देसी तरीके से बना रहे हैं। पापा ने बोला कि अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दो ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से कूटी जाए। तो मैं पापा से सीख रही थी और हालांकि मुझे आती है, लेकिन पापा जितनी जो पापा अच्छे से बनाते हैं ना उतनी अच्छी नहीं आती, तो मैं बस देख रही थी और पापा की हेल्प भी कर रही थी। आज पापा के साथ इस तरीके से Cooking कर रही थी तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था और साथ ही साथ मैं इस रेसिपी को खूब ज़्यादा इंजॉय कर रही थी। और इस चटनी का जो कलर है वो पूरे तरीके से रेड था और ये काफ़ी ज़्यादा दिखने में भी अच्छी लग रही थी। उसके बाद में पापा ने बोला कि थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ छील लो, तो फिर मैं यहाँ पर लहसुन छीलना भी शुरू हो गई और उधर पापा भी अभी जो कुंडी गोटा है उसमें अच्छे अच्छे से चटनी को मिक्स कर रहे थे। और लाल मिर्ची जो है उसको जितना आप अच्छे से मिक्स करोगे उतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। हालांकि थोड़ा सा टाइम लगता है इसको अच्छे से मिक्स करने में, लेकिन इसका स्वाद भी उतना ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो पापा ने बोला कि ज़्यादा लहसुन की कलियां हमें नहीं चाहिए, बस थोड़ी ही चाहिए, चार पाँच के लगभग चाहिए। तो मैंने पापा को लहसुन की कलियां दे दी और उसके बाद में पापा ने फिर से इसको कुंडी घोटे में डाल दी और उसके बाद पापा ने फिर से इस चटनी को अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। इसी के साथ में अब पापा बोले कि अब हमें चाहिए जो काचर होते हैं, दरअसल गांव में इसे काचर ही बोलते हैं, शहरों में आप लोग इसको क्या बोलते हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये जो काचर होते हैं ना, इसकी चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और फिर मैंने यहाँ पर तीन चार जो काचर है उनको छोटे छोटे कट करना शुरू कर दिया। और ये जो काचर की जो रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है। क्या आपके घर में भी काचर आते हैं? अगर आते हैं तो मुझे ज़रूर बताना। तो कुछ इस तरीके से चटनी में मैंने तीन चार काचर को छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया और फिर पापा को दे दिया। पापा फिर से इन सबको जो कूटना शुरू हो गए और कूटते ही कूटते ये बहुत ही छोटे पीसेस में आ गए और देखते ही देखते आप देखोगे कि इनका जो कलर है वो पूरे तरीके से चेंज हो जाएगा।
पापा के साथ मैं बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रही थी और पापा जब भी कोई रेसिपी बनाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक होती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। क्या आप भी अपने पापा के साथ कुछ इस तरीके से Cooking करती है, वो भी अपने मायके जाकर अगर करती है तो बहुत ही अच्छा लगता है ना। तो उसके बाद में फिर मैंने कुंडी घोटा ले लिया, मैंने कहा पापा मैं करती हूँ। पापा ने बोला कि अरे बेटा तुमसे नहीं हो पाएगा। मैंने कहा पापा आप ऐसे मत बोलो, ए, मैंने भी पहले थोड़ा थोड़ा तो किया है, मुझे आता है। तो मुझे ज़ोर ज़ोर से हंसी आने लगी थी क्योंकि उनको यकीन नहीं हो रहा था, लेकिन मैंने फिर कर दिखाया। हालांकि उतना अच्छा नहीं हुआ जितना पापा अच्छे से कर रहे थे, लेकिन मैंने मेरी तरफ से पूरी कोशिश करी और मुझसे हो गया। फिर मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला, क्योंकि आप जब इसमें पानी डालोगे तो ये थोड़ी गाढ़ी होगी और थोड़ी आ, मतलब जो इसकी क्वांटिटी है वो बढ़ जाएगी। ये फैक्ट है कि आप इसमें जितना पानी डालोगे इसकी क्वांटिटी और ज़्यादा अच्छी होती जाएगी और और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। और साथ ही साथ मैंने इसमें डाल दिया था छाछ। दरअसल दही घर पर ख़त्म हो गई थी, पापा हमेशा इसमें दही डालते हैं, लेकिन दही ख़त्म हो गई थी, बहुत ज़्यादा घर पर लोग हैं तो सामान ख़त्म हो ही जाता है, रात का टाइम था तो दही तो ख़त्म हो गई थी। फिर सोचा कि चलो छाछ ही ले लेते हैं, तो छाछ डाला और उसके बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया और देखते ही देखते ये जो चटनी है वो बनकर तैयार हो गई। फिर इसके अंदर मैंने डाला थोड़ा सा धनिया, धनिए का जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद धनिए को भी मैंने अच्छे से मिक्स किया और फिर ले आई मैं गर्मा गर्म रोटी और रोटी के ऊपर मैंने यहाँ पर चटनी डालना शुरू कर दिया। और चटनी डालते ही अब मुझसे रहा नहीं गया और मुंह में पानी आना शुरू हो गया और फिर मैंने ये चटनी खाई और देखते ही देखते ये चटनी मैंने पूरी फिनिश कर दी, क्योंकि ये थी ही इतनी ज़्यादा यमी। आप लोगों को कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।